दोस्तों, जय भीम नमो बुद्धाय। मैं निलेश ओंकार, लॉर्ड बुद्धा टीवी के इस विशेष प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं। और सबसे पहले आज 11 अप्रैल है, यानी कि आज बहुत बड़ा दिन है। आज महात्मा ज्योतिबा फुले की जन्म जयंती है। वही महात्मा ज्योतिबा फुले जिनके, जिन्होंने अपनी पत्नी से मिलकर, यानी कि पहली शिक्षा की देवी जिन्हें हम कहेंगे, शिक्षा लेने वाली पहली महिला भारत में, मातोश्री सावित्रीबाई फुले, जो महात्मा ज्योतिबा फुले की पत्नी है, इन दोनों ने मिलकर देश में पहली बार इसी जगह से, अब मैं जहाँ पे बैठा हूँ आज, ये फुलेवाड़ा है पूना में, और ये वही कुआं है मेरे पीछे आप देख रहे हैं, जिसको हौद कहते हैं मराठी में, जो महात्मा फुले जी ने उस ज़माने में खुला किया था पानी पीने के लिए। तो आज उनकी जन्म जयंती है। इन दोनों ने समाज में एक बहुत बड़ा परिवर्तन लाने की कोशिश की है और बहुत हद तक वो सक्सेस भी हुए हैं। इन दोनों ने शिक्षा की शुरुआत की। सावित्रीबाई फुले ने महिलाओं को पढ़ाया और उस वक्त से लेकर आज तक हम देखते हैं कि जितनी भी महिलाएं आज पढ़ लिख कर हमें पुरुषों के साथ कहीं पर भी कंधे से कंधे कंधा मिलाकर काम करती हुई दिखती है, तो वो केवल और केवल मातोश्री सावित्रीबाई फुले और महात्मा ज्योतिबा फुले, इनकी बदौलत ही आज ये जो परिवर्तन है वो हम देख रहे हैं इस देश में। ऐसे कई सारे कार्य है इन्होंने किए हैं अपने जीवन में, अपने समय में। अंध अंधविश्वास हो या फिर दैववाद हो या फिर विधवा विवाह हो, बाल विवाह हो, ये सारी जो सामाजिक जो बंधनें थी बंधनें थी उन बंधनों को तोड़कर इन्होंने एक नया परिवर्तन इस देश में लाया है और आज उसी की हम बात करेंगे। इस जन्म जयंती के अवसर पर, महात्मा फुले जी के जन्म जयंती के अवसर पर उन्हीं के फुलेवाड़ा में पूना शहर में हम बैठे हैं। यहाँ पर कुछ लोगों से बात करेंगे और उनके कार्यों को याद करने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है साहब, आप हमारे साथ जुड़े भोसले साहब।
जय भीम।
और मैं आपसे यही जानना चाहता हूँ कि आज हम उसी फुलेवाड़ा में बैठे हैं और फुले जी को नमन कर रहे हैं, फुले जी को याद कर रहे हैं, किस तरह से याद करेंगे उनके कार्यों को?
सबसे पहले मैं लॉर्ड बुद्धा टीवी के तमाम दर्शकों को महात्मा फुले जी के जन्मोत्सव जयंती के निमित्त सबको हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई देना चाहता हूं। आज इस पावन भूमि में, जिस क्रांति भूमि में हम बैठे हैं, इसे बाबा भीमराव अंबेडकर जी हमेशा मंदिर कहते थे।
तो हमें इस मंदिर में बैठने का अवसर मिला है और महात्मा फुले जी को नमन करने का अवसर मिला है। महात्मा फुले इन्होंने इस पूना से एक क्रांति की शुरुआत की। उनके पत्नी सावित्रीबाई फुले माता जी ने महिला को शिक्षित करने का कार्य शुरू किया और महात्मा फुले जी का जो सबसे बड़ा ध्येय था कि समाज से भेदभाव दूर किया जाए, अछूतता दूर की जाए और दलितों को, पीड़ितों को, शोषितों को एक समान अधिकार मिले। तो वही नींव इस महात्मा फुले से, इस क्रांति भूमि से, बाबा भीमराव अंबेडकर जी के मंदिर से शुरू होती है, इस कुएँ से। ये कुआँ जिस वक्त दलितों को पानी पीना मना था तो उन्होंने इस कुएँ को खुला कर दिया, लोगों के लिए दिया। उनके फुलेवाड़ा के कुएँ में हर जाति का, हर धर्म का आदमी पानी पी सकता था, ऐसा उन्होंने ऐलान किया। उनके खिलाफ में बहुत सी बातें की गई, उनके ऊपर बहिष्कार किया गया। इस फुलेवाड़ा पर बहुत से जातिवादी पंथ के लोगों ने बहिष्कार किया था, बहिष्कृत किया था। उसकी परवाह किए बगैर महात्मा फुले जी ने अपना कार्य, अपने सिद्धांत और अपना जो वजूद है उसे इस पूना से लेके पूरे विश्व भर में फैलाया। मैं हमेशा कहता हूँ कि बाबा साहब अंबेडकर जी के तीन गुरु थे जो बाबा साहब ने हमें दिखाए, कहे, माने, वो बुद्ध, कबीर, फुले। तो भगवान बुद्ध हम जानते हैं, कबीर को बाबा साहब अंबेडकर मानते हैं, लेकिन महात्मा फुले से बाबा साहब अंबेडकर क्रांति लेते। जब कभी भी बाबा साहब यहाँ पे आते थे तो इस मंदिर को नमन करके पूना पैक्ट का आंदोलन हो, आप उनका महाड़ का क्रांति सत्याग्रह हो, तो बाबा साहब अंबेडकर जी ने इस पवित्र भूमि को स्पर्श करके, नमन करके, महात्मा फुले जी को अपना गुरु मान के हमें और हमारे समाज को एक नया आयाम दिया, एक नया क्रांति का पर्व दिया। हम हमेशा महात्मा फुले जी और सावित्रीबाई फुले जी के हमेशा ऋणी हैं, क्योंकि आज हमारी माता पढ़ी लिखी है तो वो सावित्रीबाई फुले और महात्मा फुले जी के आशीर्वाद से पढ़ी है। बाबा भीमराव अंबेडकर जी के तीन गुरुओं में से महात्मा फुले एक गुरु है, हम उन्हें नमन करते हैं। और फिर एक बार
गुरु से याद आया, मैं एक सवाल और पूछना चाहता हूँ। बाबा साहब का काल जो है फुले के बाद का है, फुले इनका अंत होता है तो बाबा साहब का उदय होता है, लेकिन बाबा साहब फुले जी को अपना गुरु मानते हैं। हमारे देश में जाति प्रथा थी, वर्णवाद था, भेदभाव था, सारी चीज़ें थी, फिर भी बाबा साहब के ना तो वो जात के थे और ना ही उनके काल में वो जन्मे थे फुले जी। उनका काल पहले है, बाबा साहब का बाद में है। फिर भी उनके विचारों को गुरु स्थान पर रखा है बाबा साहब ने और उनके उनको आदर्श माना है अपना। तो ये बहुत बड़ी मिसाल मुझे लगती है हमारे देश में परिवर्तन की, ठीक है। लेकिन आज भी हम ये देख रहे हैं देश में कि बाबा साहब का जब भी नाम आता है तो दलितों तक ही सीमित उनको किया जाता है। जब फुले जी का नाम आता है तो उनके जात के चुनिंदा लोगों तक उनको सीमित किया जाता है। छत्रपति शिवाजी महाराज का नाम आता है तो उनके जात में उनको सीमित किया जाता है। तो ये जो सीमित करने वाली जो भावना है या सीमित करने वाली जो विचारधारा है, इसको किस तरह से तोड़ सकते हैं हम? क्योंकि ये ये जो लोग हैं, ये किसी एक जात या एक वर्ग के लिए काम नहीं किया इन लोगों ने। इन लोगों ने सकल मानव जाति के लिए काम किया है, मानवता के लिए काम किया है। तो इस भेदभाव को हम किस तरह से मिटा सकते हैं?
देखिए इस बात का बहुत अफसोस होता है, बहुत दुख लगता है कि युग पुरुषों को अपनी अपनी जाति के लोगों ने अपने अपने हिस्से में बांट लिया। अब ये बांटने की राजनीति और बांटने का जो संकल्प है, जो कुछ चुनिंदा लोग करते हैं। लेकिन आपने जो सबसे पहला सवाल मुझे पूछा है कि बाबा साहब अंबेडकर जी ने महात्मा फुले जी को गुरु माना है, वो भी उनके मृत्यु के पश्चात। तो ये सबसे बड़ी गुरु शिष्य की परंपरा बाबा साहब अंबेडकर ने इस देश में, इस विश्व को दिखाई है कि भाई महात्मा फुले जी का मृत्यु और बाबा साहब के जन्म में सौ वर्ष का अंतर है। आप कहो कि सौ वर्ष के अंतर के बाद में कोई पराई जाति के इंसान को जिससे कोई संबंध नहीं, उसे अपना गुरु कैसा मान सकता है? तो वो केवल बाबा साहब अंबेडकर जी ही कर सकते हैं, इसलिए उन्हें महामानव कहा जाता है। तो महात्मा फुले जी का जो इतिहास है, इस फुलेवाड़े से जो शुरू होके इस महाराष्ट्र के, भारत के वर्ण व्यवस्था को खत्म करने की जो बात थी, जो सबसे पहला क्रांति पर्व था, जाति प्रथा नष्ट करने का था, और वो पूना में जो पूना ब्राह्मणों का, भुट्टों का सबसे बड़ा अड्डा है। तो महात्मा फुले जी ने हमेशा यही कहा और बाबा साहब अम्बेडकर जी ने उन्हें पढ़ा। जब आप पढ़ेंगे पढ़ोगे तभी आप लड़ोगे। तो पढ़ना चाहिए। बाबा साहब अम्बेडकर जी ने पढ़कर महात्मा फुले जी को अपना गुरु माना है और गुरु मान के सिर्फ गुरु नहीं माना है। आजकल लोग गुरु मानते हैं या भाई मानते हैं या दोस्त मानते हैं, अपने अपना मानते हैं। बाबा साहब ने वो नहीं किया, इसीलिए तो बाबा साहब महान है। बाबा साहब ने गुरु की परंपरा, गुरु का आदेश, गुरु का ज्ञान, गुरु की क्रांति इस देश के संविधान में लाई। इसीलिए महात्मा फुले जी का घर का नंबर जो तीन सौ पंचानवे है, वही इस देश का कानून संविधान में उतनी ही कलम है। बाबा साहब अम्बेडकर जी के लड़के का नाम यशवंत है, तो महात्मा फुले जी के लड़के का नाम भी यशवंत।
अब ये जो इतिहास दब चुका था महात्मा फुले जी का, महात्मा फुले जी को आप सिर्फ दलितों के कार्य के लिए मत बोलिए। आप देखेंगे तो छत्रपति शिवाजी महाराज की समाधि जो किसी को मालूम नहीं थी सौ दो सौ साल, उसे ढूंढने का कार्य महात्मा फुले जी ने किया है, उसे बताने का कार्य। और सबसे बड़ी पहली शिव जयंती, छत्रपति शिवाजी महाराज की जो जयंती होती है वो इस महात्मा फुले वाड़ा में, इस क्रांति फुले वाड़ा में, इस पवन भूमि पर हुई है। आपका तीसरा प्रश्न का मैं उत्तर देना चाहता हूँ कि समाज के लोगों ने युग पुरुषों को क्यों बांट के लिया? उनकी विचारधारा इस देश में तोड़ने की है और हमारी विचारधारा भगवान बुद्ध, फुले फुले कबीर, छत्रपति शिवाजी महाराज, शाहू महाराज, सयाजीराव गायकवाड़ से बाबा साहब आम्बेडकर ने हमें दी है कि सभी जाति को जोड़ो, सभी धर्मों को जोड़ो, समाज को जोड़ो और इस देश को जोड़ो, इस संविधान को सम्मान दो, इस देश में शांति लो। और युग पुरुषों को कभी भी एक समाज में, एक जात में तोलना गलत है। युग पुरुषों का कार्य, छत्रपति शिवाजी महाराज का कार्य, ये समस्त बहुजन समाज के लिए। उन्होंने कभी मुसलमानों से भी जातिवाद नहीं किया, धर्मवाद नहीं किया। उन्होंने कभी दलितों को ही पिछड़ा नहीं समझा। आप शाहू महाराज की बात करो, जिन शाहू महाराज ने बाबा साहब अम्बेडकर जी को कंधे पे उठाया, उन्हें स्कॉलरशिप दी। आप उसी तरह महात्मा फुले जी, इनका कार्य समस्त बहुजन समाज के लिए था, समस्त शोषित पीड़ित वंचित लोगों के लिए था। उसी के साथ में उन्होंने एक ब्राह्मण कन्या को भी दत्तक लिया, उन्हें गोद लिया, उन्हें पढ़ाया लिखाया, उन्होंने विधवा की स्कूल निकाली, विधवा का पुनर्विवाह किया, दलितों के लिए स्कूल बनाया और दलितों के लिए पानी दिया। अब ये 200 साल पुराना इतिहास है। इस देश में क्रांति करने वाले लोगों की कमी नहीं है। दुख की बात है कि जब कोई मसीहा पैदा होता है और उसका बड़ा नाम होता है तो हम उसको जात में लेते हैं, हम उसकी जात देखते हैं। हमने अब्दुल कलाम जी को देखा, वो साइंटिस्ट बन गए तो किसी ने बोला वो मुसलमान है, उन्हें अपनी जात में बांटने की कोशिश की, उन्होंने कहा नहीं मैं तो देश सेवक हूँ। हमने हमने को, को, किसी को भी एक नए नीम नींव आयाम पे जाते हुए देखा, प्रगति पथ पे देखा, तो हम उसकी जात और धर्म देखते हैं। मैं विनती करना चाहता हूँ मेरे देशवासियों से, उन लोगों से कि भाई इतने संकुचित विचार के मत बनो। जो बाबा साहब ने हमें दिखाया रास्ता, वो रास्ते पे चलो कि इंसान पैदा होता है एक जैसा ही और मरता है एक जैसा ही, तो हम मनुष्य है, मनुष्य की तरह जियो।
ये ये जाति भेद तोड़ने की मूवमेंट ही फुले जी ने यहाँ पे खड़ी की थी और इस वर्ण व्यवस्था को बहुत हद तक उन्होंने तोड़ा है, जातिवाद को उन्होंने बहुत हद तक तोड़ा है और एक नया परिवर्तन लाने की कोशिश उन्होंने की है, उसी को आगे बढ़ाने का काम हमें भी करना है, यही आपका कहना है। एक आखिरी सवाल मैं पूछना चाहता हूँ, क्रूर शासन पेशवाओं का जब आपने अपनी बातों में उनका जिक्र किया है, ये जो नगरी है पूना नगरी, इसको पुण्य नगरी भी कहा जाता है, इसको शिक्षा नगरी भी कहा जाता है, विद्या नगरी से भी ये नगरी जानी जाती है। लेकिन ये बाजीराव पेशवा या पेशवा शासन जो भी है, उसका क्रूर शासन खत्म होने के बाद जब फुले जी ने क्रांति की शुरुआत इस नगरी में की, सावित्रीबाई फुले ने शिक्षा की शुरुआत इस नगरी में की, मुझे लगता है कि तब से ये पुण्य नगरी हुई और तब से ये शिक्षा नगरी हुई, क्योंकि देश में महिलाओं को किसी भी जाति धर्म की महिला हो, वो फिर ब्राह्मण धर्म की महिला हो या फिर शूद्र धर्म की महिला हो, किसी को भी पढ़ने का और अपने विचार व्यक्त करने का अधिकार नहीं था। उसका जीना उसका नहीं था, वो पुरुष प्रधान संस्कृति के बंधन में ही जीवन उनको जीना पड़ता था। तो ये सारा जो परिवर्तन लाया है वो यही से आया है जहाँ पर हम बैठे हैं, और आज हम उनके विचारों को भूलते जा रहे हैं। ये सारा इतिहास हमारे सामने तो है, लेकिन आज भी हम उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं, उसको आज भी हम समझ नहीं पा रहे हैं। तो क्यों नहीं समझ पा रहे, क्या कारण है उसके पीछे? आज भी हम क्यों अंधविश्वास और दैववाद के पीछे जाते हैं, उसके पीछे ही पड़े हुए हैं, उसको छोड़ना नहीं चाहते, क्यों ऐसा है? इसका कारण, कारण क्या है?
देखो, पूना ये सबसे बड़ा एजुकेशन हब है, एजुकेशन सेंटर है। पूना शिक्षित समाज की एक सबसे बड़ी इस देश की राजधानी बोल के उभरी है। जैसे बम्बई बाहर हिंदुस्तान की, भारत की आर्थिक राजधानी है, तो पूना भारत की शिक्षित समाज की या शिक्षित व्यवस्था की शिक्षण देने की सबसे बड़ी राजधानी है, कैपिटल है। उस कैपिटल को बनाने का काम, उसकी नींव रखने का काम, उसे तराशने का काम, उसका बीज देने का काम इस फुलेवाड़ा से महात्मा ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले ने किया। इसे तो हमें मानना होगा। रही बात महिलाओं के अधिकारों की, तो वो अधिकार महात्मा फुले ने सबसे पहले अपने पत्नी को दिया। पत्नी को ही उस बेड़ी से मुक्त किया पुरुष प्रधान समाज के, और खुद के पत्नी को ही उन्होंने पढ़ाया और पत्नी को कहा कि आप अभी दूसरे महिलाओं को पढ़ाओ। यहाँ पे भिड़ेवाड़ा है पुणे में, सिटी में, वहाँ से उन्होंने छोटी स्कूल बनाई है, उसे भी हमें बचाना है। तो जब पूना में सांस्कृतिक राजधानी होती है, पुण्य नगरी हम कहते हैं, तो ये पुण्य नगरी कब बनती है कि यहाँ पे जब पुण्य करने वाले लोग आते हैं। जो बाजीराव पेशवा और क्रूर पेशवा की आप बात कर रहे हो, पूना उनका गढ़ ही है। इस पूना से ही पेशवाओं ने पूरे महाराष्ट्र पे राज किया है। अब उनका राज क्रूर था, वर्ण व्यवस्था पे आधारित था, या छत्रपति शिवाजी महाराज के विचारों के खिलाफ में था। अब छत्रपति शिवाजी महाराज महाराज का विचार इस पूरे समाज को लेके बारह बलुतेदार यानी हर समाज के, हर जाति, हर धर्म के लोगों को साथ में लेके युद्ध करना था, ना कि किसी धर्म के समाज समाज के खिलाफ युद्ध था उनका। और उन्होंने समानता दी, समाज को उन्होंने एकजुटता दी, उसी के खिलाफ में पेशवा ने यहाँ पे काम किया। अब जो पेशवा दिखाते हैं मूवी में, थिएटर्स में, वो अलग है, वो बाजीराव पेशवा, मस्तानी और वो सब, लेकिन फैक्ट में the fact relates is different. पेशवाओं ने यहाँ पे वर्ण व्यवस्था मजबूत की, कायम की, और उसी का फलस्वरूप 1818 में हम भीमा कोरेगांव का युद्ध देखते हैं। अब भीमा कोरेगांव का युद्ध हुआ, उसके बाद में यहाँ पे ब्रिटिश राज आया, पेशवा का राज खत्म हुआ, और उस दौरान महात्मा फुले जी, he was engineer, वो एक पढ़े लिखे इंजीनियर थे। वो उस कंस्ट्रक्शन साइट पे थे जहाँ पे उस येरवडा के नदी से, उस सेतु से उस एक ब्रिज का निर्माण हो रहा था। तो उन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट से कहा कि भाई इस ब्रिज का नाम बंड गार्डन ब्रिज रखो आप। तो बंड क्या, हम भी पूछते थे लोगों से, मैं मेरे पिताजी से पूछता था, वाई भाई इसका नाम बंड क्यों है, what is the meaning of Band, B N D Band. तो मैंने जब उसके बारे में पढ़ा तो मुझे ये मालूम हुआ कि महात्मा फुले जी ने जिद की कि उस ब्रिज का नाम आप बंड गार्डन रखो, बंड रखो, क्योंकि बंड का मतलब होता है रिबेल, रिबेल का मतलब होता है बगावत, और बगावत का मतलब होती है क्रांति। अब वो क्रांति मतलब क्या कि वो ब्रिज, वो नदी भीमा कोरेगांव को जुड़ती है। तो महात्मा फुले ने उस वक्त संदेश दिया कि ये ब्रिज का नाम आप बंड रखो, क्योंकि यहाँ से पेशवाओं के खिलाफ में क्रांति हुई। और एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो शायद यहाँ पे कम लोग बताएंगे आपको, कि महात्मा फुले की जो बर्थ डेट है उस वक्त में तारीख नहीं हुआ करती थी, तो कुछ भी लिखा लिखा हुआ करता था कि भाई ये धूप में पैदा हुआ, ये बारिश में पैदा हुआ।
महात्मा फुले जब पैदा हुए तब ये शनिवारवाड़ा लकड़ी का था, लकड़ी का था, ये पत्थर का नहीं था। इस शनिवारवाड़ा को आग लगी उस दिन, उस दिन सुबह सुबह शनिवारवाड़े को आग लगी और वो आग के लपटे इस वाड़ा से उन्होंने उनके माताजी पिताजी ने देखे। ओके, तो उनका नाम ज्योतिबा रखा है। तो जिस दिन पेशवा का पतन हुआ उस दिन महात्मा फुले की, महात्मा फुले पैदा हुए और उसी दिन उन्होंने शायद क्रांति लेके ही पैदा हुए थे। उनकी क्रांति की ताकत इतनी मजबूत थी कि उनके पैदा होने के अवरूप पेशवा का वो वाड़ा जलकर खाक हुआ। तो यही प्रथा उन्होंने आगे लाई और शायद इस
ये, ये तो ठीक है, लेकिन हम, अ, सवाल ये है कि हम इन विचारों को आत्मसात क्यों नहीं कर पा रहे हैं पूरी तरह से?
नहीं, आत्मसात हम विचारों को करते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने, बाबा, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने एक बात कही।
मैं हमारी और तुम्हारी बात नहीं कर रहा हूँ।
हम हमेशा बाबा साहब जी का उदाहरण देके उनका पढ़ के आगे मूवमेंट में आए हैं। दलित पैंथर ऑफ इंडिया हो या पैंथर हो, आरपीआई हो या कोई भी अम्बेडकर मूवमेंट हो, हम पैंथर भी है तो बाबा साहब के विचारों से ही पैंथर है। तो बाबा साहब ने हमेशा एक बात कही थी कि मुझे पढ़े लिखे लोगों ने धोखा दिया है, हमें उस बात को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो कहते हैं शिक्षित बनो, संगठित रहो, संघर्ष करो। आत्मसात करने की बात जब आती है तो समाज के जो नवयुवक है, जो नवयुवक वर्ग है, वो पीछे हट जाते हैं। अब उन्हें सोचना चाहिए कि बाबा साहब अंबेडकर जी ने, महात्मा फुले जी ने इतने मेहनत और कष्ट से इस समाज को परिवर्तन करने के लिए हजारों साल की इतिहास जो गुलामगिरी का था उसे ख़त्म करने के लिए अपनी ज़िंदगी बर्बाद की, उसे हमें बचाना चाहिए। आत्मसात करने के लिए हमें इन युग पुरुषों के विचार हर मोहल्ले में, हर गली में, हमारे बुद्ध विहार हो, हमारा माली समाज है, हमारा मराठा समाज है, मैं बहुजन समाज की बात करने वाला हूँ। इन युग पुरुषों के विचार सिर्फ एक समाज में, एक धर्म में, एक जाति में आप संकुचित करके मत रखिए। ये पूरे समाज की धरोहर है। They belong to every community, they belong to India. तो उनको लेके हमें क्रांति करनी है और आत्मसात करने के लिए, इसके लिए आप पूना यूनिवर्सिटी की बात देखो, हमने आंदोलन किया, महात्मा सावित्रीबाई फुले का नाम आ गया। नाम सावित्रीबाई फुले का आने से सावित्रीबाई फुले का कार्य थोड़ी हो रहा है। वो कार्य करने के लिए कार्यकर्ता लोग, मीडिया, हम सब उसके लिए जिम्मेदार है। हम सब यहाँ से निकल के इस क्रांति की भूमि को, इसकी इधर की मिट्टी लेके उसे सर पे माथे का तिलक बना के हम निकलते हैं। और यही बात है कि इसका प्रोपोगंडा करना चाहिए, इसके ऊपर किताब करना चाहिए, इसके ऊपर हमें जो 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 करना है। हमारे नए आने वाले बच्चे हैं, जो अभी से जाति और धर्म जानने लगे, specially after this resolution Bhima Koregaon और एट्रोसिटी के बाद में, आप उन्हें बताना चाहिए कि भाई ये धरोहर आपकी है, आप इस देश को तोड़ो मत, आत्मसात करो युग पुरुषों का संदेश।
यानी कि परिवर्तन की ज़रूरत है आज भी और प्रबोधन की ज़रूरत है उसके लिए। ये विचार जो है वो किताबों से बाहर निकलकर यहाँ पर घुसना चाहिए, तभी जाकर आचरण बदलेगा, आचरण बदलेगा तो परिवर्तन आएगा समाज में। आ,
परिवर्तन, परिवर्तन और प्रबोधन, ये दो एक बड़े विभिन्न प्रकार के जब मानते हैं लोग, जब उनमें खलन डालते हैं, जब परिवर्तन और प्रबोधन में हम खलन डालते हैं या उसे हम लोग जुदा करने की कोशिश करते हैं, तब जाके एक कम्युनल गैप होता है। आप एक, एक कम्युनल गैप आ गया तो उसमें असामाजिक तत्व आते हैं, असामाजिक तत्व आ गए तो जातिवाद का बीज बोया जाता है। तो डिवाइड एंड रूल, अब फिर से हम ब्रिटिश की पॉलिसी यहाँ पे अपना रहे हैं। जो कोई अपने स्वार्थ के लिए, अपने राजकीय स्वार्थ के लिए, अपने राजकीय एजेंडा के लिए, पॉलिटिकल पावर, पावर के लिए हर जाति और धर्म के लोगों को एक एक भगवान उन्होंने दिया है। तो बाबा साहब अंबेडकर दलितों महारों के भगवान, महात्मा फुले माली समाज के भगवान, छत्रपति शिवाजी महाराज मराठों के देव, भाई ये कहाँ से लाया तुमने? आज वो भी होते तो वो दुखी हो जाते। तो इसी बात का प्रोपोगंडा प्रोपोगंडा करना बहुत जरूरी है। आप परिवर्तन के साथ में अगर प्रबोधन नहीं करोगे, उस दोनों दोनों को एकजुट नहीं करोगे, ये माइक पे बोलने के लिए बात नहीं है, टीवी पे इंटरव्यू देने वाले लोग बहुत मिलेंगे आपको, बड़े बड़े एक्टिंग करके बात करेंगे वो लोग, मैं बहुत प्रैक्टिकल बात करने वाला हूँ। लेकिन भाई आप उतरो, जमीन पे जाओ, थोड़ी बात करो लोगों से, कितने लोगों को आपको शिक्षित किया। मैं हमारे नेताओं से पूछना चाहता हूँ आज लॉर्ड बुद्धा टीवी के माध्यम से, माध्यम से जो भी नेता है रिपब्लिकन अंबेडकर मूवमेंट में, पहला मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, आप फुले शाहू अंबेडकर हमेशा बात करते हो, बुद्ध कबीर फुले बात करते हो, भाई आपने स्कूल बनाई है कोई? आपने कोई विद्यार्थी को एक किताब दी कभी? आपने कोई विद्यार्थी को कभी स्कॉलरशिप दी? कितने विद्यार्थी को आप I S I P S बना चुके हो? आपने कितने मेडिकल इंजीनियरिंग कॉलेज बनाए बनाए पुणे महाराष्ट्र में? मैं बहन जी से पूछा था एक बार दिल्ली में कि बहन जी यूपी में आप मेडिकल कॉलेज बनाइए। मैं यहाँ के नेताओं को पूछता हूँ, मंत्री बनते हैं, बड़े बड़े मोर्चे निकालते हैं, भाई किधर है हमारे पास में मेडिकल इंजीनियर? बाबा साहब का मूल सिद्धांत एजुकेशन है, शिक्षण है, उसी से हम दूर हो गए, हम भटक चुके हैं। हमारे विद्यार्थियों को देने के पास में, हमारे देने के लिए हमारे पास क्या है? पॉलिटिकल झंडा है, बड़े बड़े लेक्चर्स है, अंबेडकर जयंती के बड़े बड़े बैनर्स है, वो तो हम भी लगाते हैं। और उसके बाद में चौदह अप्रैल गई, ग्यारह अप्रैल महात्मा फुले अंबेडकर की जयंती गई, बात खत्म।
उसके बाद में हमें अगले साल ही मिलना है या चैत्य भूमि पे मिलना है। तो उसके लिए प्रबोधन करने के लिए हमें स्कूल बनाने होंगे, हमें विद्यार्थियों को स्कॉलरशिप देना होगा, हमें उच्च शिक्षित विद्यार्थी तैयार करना होगा। अब वो रिजर्वेशन की बात नहीं हुई, आज तो एट्रोसिटी हमारे हाथ से निकल गई। कितने मोर्चे हम लोग करेंगे? हमारे लोगों पे जुल्म हो रहे, पत्थर मार रहे। महात्मा फुले जी और सावित्रीबाई फुले जी पे गोबर के पत्थर मारे थे। सावित्री माई फुले जब महिला को पढ़ाने जाती थी तो उन्हें गोबर के पत्थर पत्थर गोबर में डाल के उन्हें मारते थे। आज भी पत्थर रुके नहीं है। आज पत्थर उन्हें मारे थे, रोका गया। आज पूरी महिला समाज, वो कोई भी समाज जाति की हो, ब्राह्मण महिला भी हो, अगर वो शिक्षित है तो महात्मा फुले और सावित्रीबाई फुले से ही शिक्षित है। आज भी पत्थर रुके नहीं है, आज भी भीमा कोरेगांव पे पत्थर ही गिर रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद हमें एजुकेशनल हब्स बनाने चाहिए। हमारे नेताओं से मैं अपील करता हूँ, हमारे समाज के लोगों से अपील करता हूँ कि जहाँ पे भी बुद्ध विहार है वहाँ पे एक छोटा स्कूल कीजिए। उसके बाद में colleges, engineering college, medical college, journalism, we are away from that, we have to go for that. अगर ये सब बात हम करेंगे, अगर ये सब बात में हम लोग जाएंगे और ये सपना हम देखेंगे कि 21वीं शताब्दी में बाबा भीमराव अंबेडकर के सपना, हमारे कितने साइंटिस्ट बने हैं, हमारे डॉक्टर्स इंजीनियर्स कहाँ गए हैं, उन्होंने फिर से मुड़कर समाज के लोगों की सेवा करनी चाहिए। मैं उस उच्च शिक्षित लोगों से अपील करता हूँ कि आप बड़े बड़े पोस्ट पे हो, आप कमिश्नर हो, कलेक्टर हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, आप मुड़ के आइए और समाज के लोगों की सेवा कीजिए। तभी जाके उस प्रबोधन और परिवर्तन एक साथ होंगे, वरना जय भीम, जय भारत, जय बुद्ध, जय फुले।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे मिले और इतनी सारी बातें हमारे दर्शकों के सामने की। आज महात्मा ज्योतिबा फुले जी की जन्म जयंती है और इनके जन्म जयंती के अवसर पर हम उन्हीं के फुलेवाड़ा में, पूना शहर में, ये जो कुआं मेरे पीछे आप देख रहे हैं, ये बहुत ही ऐतिहासिक कुआं है। ये फुले जी ने उस समय सबके लिए खुला किया था पानी पीने के लिए, क्योंकि पानी पीना भी उस वक्त गुनाह था। इन, ये बहुत शर्म की बात है। मैं अपनी बातों में कहता रहता हूँ कि हमारा देश ऐसा देश है जिसका इतिहास इतना शर्मनाक इतिहास है कि इस देश में पानी पीने के लिए भी संघर्ष करना पड़ा। तो ये वही ऐतिहासिक भूमि है, वही क्रांति भूमि है जहाँ पर हम बैठे हैं और आज हम बापू साहब भोसले जी से चर्चा कर रहे थे, बात कर रहे थे, कुछ यादें ताज़ा कर रहे थे इस जन्म जयंती जन्म जयंती के अवसर पर। आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी ऐसे ही किसी मौके पर। तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।